Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है A_Voyage_to_Houyhnhnms, जो कि Jonathan Swift के द्वारा जो लिखा गया नॉवल है gulliver's travels, ये उसका फोर्थ पार्ट या आखिरी हिस्सा है, बेस्ड ऑन Gulliver's ट्रैवलिंग और जर्नी। और अगर आपने इस नॉवल के पहले तीन हिस्सों को अभी तक नहीं देखा तो आप उसे ऊपर आई बटन पर टैप करके भी देख सकते हैं। तो इस फोर्थ सेक्शन या इस फोर्थ पार्ट को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस आखिरी सेक्शन से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स या बातें बता देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना हो और नॉवल का ये हिस्सा भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए, नॉवल के इस हिस्से में क्या होता है। नॉवल के इस हिस्से में गुलिवर एक ऐसे आइलैंड को विजिट करते हैं जिसका नाम द लैंड ऑफ हुएनम्स होता है। तो हुएनम बेसिकली इस नॉवल में वो एक ऐसे घोड़ों के प्रजाति का नाम होता है जो कि बोल सकते हैं, सोच सकते हैं और वो भी हम इंसानों से कई ज़्यादा इंटेलिजेंट और सिविलाइज्ड होते हैं। तो गुलिवर भी ऐसे ही एक आइलैंड पर पहुंच जाते हैं जहां पर हुएनम नाम के घोड़े और याहूस नाम के एक ऐसे क्रिएचर जो कि दिखते तो बिल्कुल इंसानों की तरह ही होते हैं, बट वो बिल्कुल ही अनसिविलाइज्ड और जंगली होते हैं और वो उन हुएनम प्रजाति के घोड़ों के सर्वेंट्स या उनके गुलाम होते हैं। तो काफ़ी सालों तक उस आइलैंड पर वहीं रहने के बाद फाइनली गुलिवर को उन घोड़ों से काफ़ी ज़्यादा लगाव हो जाता है, जिसकी वजह से उन्हें वहाँ से वापस आने का मन ही नहीं करता है। बट फिर बाद में जब वो उस आइलैंड से वापस अपने घर इंग्लैंड लौट कर आते हैं तो वो फिर अपने आसपास सभी इंसानों को वो याहूज़ की तरह समझने लगते हैं, बिल्कुल ही अनसिविलाइज्ड और जंगली। तो चलिए, अब ये तो हो गया इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा टॉपिक है A_Voyage_to_Houyhnhnms, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए, अपने थर्ड ट्रिप से लौटने के बाद यानी लेप्यूटा और बाकी के आइलैंड के ट्रिप से लौटने के बाद गुलिवर टोटल पाँच महीनों तक वो अपने घर इंग्लैंड में ही आराम करते हैं। और फिर पाँच महीनों के बाद जब एक मर्चेंट शिप या एक व्यापारी जहाज़ के द्वारा उन्हें उस शिप के कैप्टन का पोजीशन ऑफ़र मिलता है तो वो फिर उस ऑफ़र को एक्सेप्ट करके और अपनी प्रेग्नेंट वाइफ और अपने बच्चों को छोड़कर वो अपने फोर्थ या आखिरी ट्रिप के लिए निकल पड़ते हैं। तो अपने इस फोर्थ ट्रिप के जर्नी के दौरान गुलिवर लीवर्ड आइलैंड्स और बारबेडोस आइलैंड्स, जो कि एक कैरेबियन आइलैंड कंट्री है, वो उसके तरफ आगे बढ़ रहे होते हैं। बट इस ट्रिप के बीच में ही उनके शिप के काफ़ी सारे सेलर्स या नाविक बीच में ही बीमार पड़ जाते हैं और कईयों की तो बीच में ही डेथ भी हो जाती है। तो जिसकी वजह से जब उनका शिप बारबेडोस आइलैंड्स पर पहुंचता है तो वहां पर गुलिवर फिर कुछ नए सेलर्स या नाविकों को हायर करते हैं as a replacement for the old sailors. But unfortunately जिन सेलर्स को गुलिवर ने हायर किया होता है वो असल में पायरेट्स होते हैं, जो कि फिर उस शिप के बाकी के क्रू मेंबर्स को भी वो अपने साथ कन्विंस करके वो गुलिवर के खिलाफ विद्रोह कर देते हैं। और फिर कई दिनों तक उन्हें एक कैबिन में बंद करके रखने के बाद वो लोग फिर उन्हें एक अननोन से आइलैंड के शोर पे ले जाकर वो उन्हें छोड़ देते हैं।
तो अब काफ़ी समय तक उस आइलैंड पर यूँ ही चलते रहने के बाद फाइनली कुछ समय के बाद गुलीवर की उस आइलैंड पर कुछ ऐसे प्राणियों से या कुछ ऐसे टाइप के क्रिएचर से मुलाकात होती है जो कि दिखने में तो बिल्कुल ही इंसानों की तरह होते हैं, बट वो बिल्कुल ही अनसिविलाइज्ड और जंगली होते हैं और उनकी हरकतें भी किसी जानवर की तरह ही होती है। तो अब स्टार्टिंग में तो गुलीवर उन इंसानों जैसे दिखने वाले जानवरों को, जिन्हें कि याहूस कहा जाता है, वो इनिशियली तो वो उन्हें अवॉइड करते हैं, बट फिर बाद में जब उनमें से एक याहू गुलीवर की तरफ बिल्कुल ही वायलेंट या एग्रेसिव तरीके से आगे बढ़ रहा होता है, तब उस समय गुलीवर उस याहू को वो अपने एक छोटे से तलवार के फ्लैट साइड से वो उसे हिट कर देते हैं, जिसकी वजह से वो याहू फिर ज़ोर से चिल्लाने लगता है और जल्दी ही फिर उस एरिया के लगभग 40 याहूस गुलीवर को चारों तरफ से घेर लेते हैं और उन पर पेड़ों पर से हमला करने लगते हैं। तो अब डर के मारे फिर गुलीवर क्या करते हैं, वो एक कोने में जाकर छिप जाते हैं। बट तभी फिर गुलीवर ये देखते हैं कि ये घोड़े को अपने तरफ आता हुआ देखकर वो जंगली याहूस वहाँ से डरकर भाग जाते हैं और वो घोड़े जिन्हें कि हुएनम कहा जाता है, वो घोड़े गुलीवर को उन याहूस के हमले से बचा लेते हैं। तो अब गुलीवर जब वहाँ से जाने लगते हैं तो तभी वो ये चीज़ देखकर काफ़ी सरप्राइज़ हो जाते हैं कि वो घोड़े जब आपस में आवाज़ें निकाल रहे होते हैं तो उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि जैसे वो आपस में बातें कर रहे हैं और उनके आवाज़ में एक लैंग्वेज का पैटर्न छिपा हुआ होता है और वो घोड़े बार-बार याहू और हुएनम वर्ड को रिपीट कर रहे होते हैं। तो अब गुलीवर को पहले तो ये बात नहीं पता होता है कि वो घोड़े इंसानों से भी ज़्यादा इंटेलिजेंट और सिविलाइज्ड होते हैं, इसीलिए जब वो घोड़े उन्हें ये इशारा करते हैं या उन्हें एक तरह से ये सिग्नल करते हैं कि वो भी उनके साथ उनके घर चले, तो वो भी फिर ये सोचकर उनके साथ चले जाते हैं कि ज़रूर इनका मालिक कोई बहुत ही महान इंसान होगा जिन्होंने अपने घोड़ों को इतने अच्छे तरीके से ट्रेन किया है। बट उनके घर पहुंचने पर गुलीवर ये देखकर काफ़ी चौंक जाते हैं कि वो घोड़े ही असल में उस घर के मालिक होते हैं और उस पूरे आइलैंड को उन हुएनम नाम के घोड़ों के द्वारा ही रूल किया जाता है। और वो याहूस जो कि इंसानों की तरह ही दिखते हैं, वो असल में उन हुएनम घोड़ों के गुलाम या सर्वेंट्स होते हैं, जिन्हें कि सिविलाइज बनाने का काम उन हुएनम घोड़ों ने अपने हाथों में लिया होता है। तो अब तीन महीनों तक उन घोड़ों के साथ ही रहने के बाद और उनकी भाषा और उनकी मैनर्स को सीखने के बाद फाइनली तीन महीनों के बाद वो उन घोड़ों के ज़्यादातर सवालों के जवाब वो अच्छे से दे पाते हैं। और तब गुलीवर फिर उन घोड़ों को ये एक्सप्लेन करते हैं कि कैसे उनके लोगों ने कुछ समुद्री लुटेरों के साथ मिलकर उन्हें धोखा दे दिया और फिर कैसे वो यहाँ पर इस आइलैंड पर पहुँचे और अब कैसे वो इस आइलैंड पर स्ट्रगल कर रहे हैं। तो अपनी पूरी स्टोरी बताने के बाद भी उन घोड़ों को यही लगता है कि गुलीवर एक याहू हैं, बट थोड़े लॉजिकल और सिविलाइज किस्म के याहू, क्योंकि गुलीवर का अपीयरेंस तो काफ़ी हद तक उन याहू से ही मिलता जुलता है, इसीलिए उन घोड़ों को यही लगता है कि वो एक याहू हैं। बस उनमें इतना ही फ़र्क होता है कि गुलीवर सिविलाइज होते हैं और वो कपड़े पहनकर घूमते हैं और वो याहूज बिना कपड़ों के ही वो ऐसे ही जानवरों की तरह घूमते हैं। तो उन घोड़ों को गुलीवर की बातें समझने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि उन घोड़ों के लैंग्वेज में या उनके कल्चर में झूठ बोलना किसे कहते हैं या झूठ शब्द क्या होता है, उन्हें ये बात पता ही नहीं होता है। इसीलिए उन्हें गुलीवर की बातें समझने में थोड़ी दिक्कत आती है और वो गुलीवर की स्टोरी से डिसएग्री करते हैं। तो गुलीवर फिर अपने मास्टर को या उन घोड़ों को जो कि अब उनके मालिक बन गए थे, वो उन्हें बार बार ये चीज़ समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर झूठ बोलना किसे कहते हैं और उसका कंसेप्ट क्या होता है। और इसके साथ ही वो उन्हें ये भी समझाते हैं कि आखिर उनके देश इंग्लैंड में इंसानों और घोड़ों का रिश्ता कैसा होता है। तो वो घोड़े उनकी बात को सुनकर वो इस बात पर विश्वास ही नहीं कर पाते हैं कि आखिर इंसान इतने बड़े और ताकतवर जानवर को आखिर वो कैसे कंट्रोल कर लेते हैं। तो गुलीवर फिर उन्हें ये एक्सप्लेन करते हैं कि इंसान असल में उन घोड़ों को इसलिए कंट्रोल कर पाते हैं क्योंकि जब वो घोड़े बहुत ही कम उम्र के होते हैं तभी से इंसान उन्हें अपने साथ पालना शुरू कर देते हैं। तो अब इसी तरह से दो सालों तक गुलीवर उन्हें इंग्लैंड के अलग अलग चीज़ों के बारे में एक्सप्लेन करते हैं, जैसे कि वो उन्हें इंग्लिश गवर्नमेंट और वहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में बताते हैं। फिर वो उन्हें ये समझाते हैं कि आखिर इंसान क्यों एक दूसरे को मारते हैं, उनका युद्ध लड़ने का मकसद क्या होता है। तो अब ये सब बताने के बाद गुलीवर के जो मास्टर हॉर्सेस हैं ना, या वो घोड़े, वो गुलीवर से ये कहते हैं कि इंग्लैंड के याहूज़ या इंग्लैंड के इंसान तो इस आइलैंड के याहूज से भी कई गुना ज़्यादा बुरे हैं, क्योंकि वो अपने पावर्स का गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं। फिर इसी तरह से गुलीवर उन घोड़ों को वो इंग्लिश पीपल के कुछ और वाइसेस या बैड क्वालिटीज़ के बारे में एक्सप्लेन करते हैं और वो उन्हें ये बताते हैं कि कैसे इंग्लैंड के जो लॉयर हैं ना, वो सबसे स्टूपिड याहूज़ या सबसे स्टूपिड क्रिएचर्स में से एक हैं। फिर वो उन्हें ये भी बताते हैं कि कैसे वहाँ के जो डॉक्टर्स हैं ना, वो हार्डली अपने पेशेंट को ठीक करते हैं और उनमें से जो ज़्यादातर डॉक्टर्स होते हैं वो करप्ट होते हैं। तो अब इतना सब कुछ इस ह्यूमन सोसाइटी के बारे में जानने और सुनने के बाद वो घोड़े इस कंक्लूजन पर पहुँचते हैं कि इंसान जो कि सिविलाइज्ड याहू हैं वो भी इस हुएनम आइलैंड के याहू से कुछ कम नहीं है, बल्कि वो तो इन अनसिविलाइज्ड याहू से भी कई ज़्यादा बुरे हैं। तो अब धीरे धीरे करके गुलीवर को फिर उन घोड़ों से, उनके सोसाइटी से, उनके रहन सहन और उनके सच बोलने की क्वालिटी से वो इतने ज़्यादा इम्प्रेस हो जाते हैं और उन्हें वो इतना ज़्यादा पसंद करने लगते हैं कि वो ये पक्का डिसाइड कर लेते हैं और अपना मन बना लेते हैं कि वो अब वापस अपने घर नहीं जाएंगे और वो अपनी बची हुई ज़िंदगी भी वो उन घोड़ों के साथ ही स्पेंड करेंगे।
तो अब उस आइलैंड के याहूज़ को और अच्छी तरह से समझने के लिए और उन्हें अच्छी तरीके से स्टडी करने के लिए गुलीवर अपने मास्टर्स से या उन घोड़ों से वो उनसे कुछ वक्त मांगते हैं ताकि वो उन याहूज़ के साथ कुछ समय बिता सके। बट फिर उन याहूज़ के साथ कुछ समय तक रहने के बाद उन्हें उन याहूज़ से नफ़रत या उनसे घृणा होने लगती है, क्योंकि एक तो वो बहुत ही घिनौने होते हैं, दूसरी उनके शरीर से बहुत ही गंदी बदबू आती है, वो जंगलियों की तरह बिहेव करते हैं और वो लोग अपना वेस्ट मटेरियल या अपना टॉयलेट भी एक दूसरे के ऊपर फेंका करते हैं। और इसके साथ ही एक बार जब गुलीवर एक तालाब में छिपकर नहा रहे होते हैं, तब अचानक से एक फीमेल याहू उनके ऊपर अटैक कर देती है और वो उन्हें रेप करने की भी कोशिश करती है, जिसके बाद फिर गुलीवर को उसके मास्टर यानी वो घोड़े आकर उन्हें बचा लेते हैं। अब इसके बाद फिर गुलीवर हमें उस हुएनम आइलैंड पर हो रहे एक ग्रैंड असेंबली या मीटिंग के बारे में बताते हैं, जहां पर उनके मास्टर हॉर्सेस या वो घोड़े भी गए होते हैं और उनके मीटिंग या डिस्कशन का टॉपिक ये होता है कि क्या उन्हें उन जंगली याहूज़ को उस आइलैंड से ख़त्म कर देना चाहिए या मिटा देना चाहिए या उन्हें वहीं पर रहने देना चाहिए। तब गुलीवर के मास्टर हॉर्स ने वहाँ मौजूद बाकी सभी हॉर्सेस को ये सजेशन देते हैं या उनके सामने ये सजेशन रखते हैं कि उन्हें याहूज़ को बचपन में ही कैस्ट्रेट कर देना चाहिए, यानी उन्हें बचपन में ही याहूज़ के रिप्रोडक्टरी ऑर्गेन को उनके अंदर से निकाल देना चाहिए ताकि वो प्रजनन ना कर सके और इवेंचुअली फिर उनकी आबादी अपने आप कम हो जाए। और रही बात याहूज़ को अपने सर्वेंट की तरह इस्तेमाल करने की, तो इसके जगह पर वो हुएनम हॉर्सेस गधों को या डोंकी को पालना शुरू कर देंगे, जो कि याहू से कई गुना ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं और वो इजीली मैनेजेबल भी होते हैं। अब इसके बाद फिर गुलीवर हमें उन हॉर्सेस के सोसाइटी के बारे में बताते हैं, उनके मेडिकल नॉलेज और उनके सिंपल से बने घरों के बारे में बताते हैं और इसके साथ ही वो हमें उनके भाषा के बारे में भी समझाने की कोशिश करते हैं। तो अब इस स्टोरी के लास्ट पार्ट में क्या होता है, गुलीवर को उनके मास्टर हॉर्सेस या उन घोड़ों के घर में उन्हें रहने के लिए एक अच्छा सा रूम दे दिया जाता है और इसके साथ ही वो अपने लिए कुछ नए कपड़े भी बना लेते हैं और वो फिर काफ़ी आराम से वो अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करने लगते हैं। बट तभी फिर गुलीवर के मास्टर हॉर्सेस को उस आइलैंड के बाकी हॉर्सेस उन्हें आकर ये कंप्लेन करते हैं कि आप एक याहू जैसे दिखने वाले क्रीचर को आप अपने घर में कैसे रख सकते हो, आपको उसे अपने घर से बाहर निकालना होगा। तो सोसाइटी के प्रेशर में आकर गुलीवर के मास्टर को उन्हें ये इन्फॉर्म करना पड़ता है कि उन्हें अब अपने घर वापस जाना होगा।
तो इस न्यूज़ को सुनकर गुलीवर इतने ज़्यादा दुखी हो जाते हैं कि वो वहीं पर बेहोश हो जाते हैं। पर फिर बाद में जब वो ये देखते हैं कि उनके पास अब और कोई रास्ता नहीं बचा है, तब वो फिर वो अपने लिए एक छोटा सा नाव बनाकर वो उस आइलैंड के पास में ही एक दूसरा छोटा आइलैंड होता है, वो वहाँ पर चले जाते हैं, ताकि उन्हें अपने मास्टर से या उन घोड़ों से ज़्यादा दूर ना जाना पड़े। और फिर चार दिनों तक उस नए आइलैंड पर रहने के बाद उन्हें उस आइलैंड के लोग डिस्कवर कर लेते हैं और वो गुलीवर के ऊपर अटैक करने लगते हैं। सो ऑल्दो गुलीवर अपने नाव की तरफ वो तेज़ी से भागने की कोशिश करते हैं, बट फिर भी उनके लेफ़्ट लेग या बाएँ पैर में एक एरो या एक तीर से वो लोग शॉट कर देते हैं। बट लकीली उस समय एक पोर्टुगीज़ शिप वहाँ से उस आइलैंड के पास से होकर गुजर रहा होता है और उस शिप के लोग गुलीवर को देख लेते हैं। तो उस शिप के कैप्टन, जिनका नाम डॉन पेड्रो होता है और जो कि एक बहुत ही अच्छे इंसान होते हैं, वो गुलीवर को वहाँ से किसी तरह से बचा लेते हैं और वो फिर उन्हें वापस उनके घर इंग्लैंड पहुँचाने में उनकी काफ़ी मदद करते हैं। सो ऑल्दो गुलीवर उनके साथ वापस इंग्लैंड नहीं आना चाहते थे, क्योंकि वो अब सभी इंसानों को वो याहूस समझने लगे थे और उन्हें अब सभी इंसान याहूस की तरह दिखते थे, इसीलिए उनके पास खड़े होने पर भी उन्हें घिन आती थी। इसीलिए वापस अपने घर इंग्लैंड पहुंचने पर वो दो घोड़े खरीद कर वो अपना ज़्यादातर समय वो उनके साथ ही बिताने लगते हैं और उनके साथ ही उन्हें शांति मिलती है। तो चलिए इस तरह से पूरा कंप्लीट नॉवल जो है वो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको सारे वीडियोस पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट करके उसे ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.